नमस्कार दोस्तों Defense News Update के एक और फ्रेश एपिसोड में आप सबका स्वागत है हो सकता है इस News में बताएगे जानकारी आपको गोर्मेट जॉब के एक्जाम में हल्प कर दे इसी के साथ आप लोगों कुछ और भी बता दू कि Indian Navy, Indian Air Force, Indian Army and Indian Coast Guard के आउनलाइन और आफ्लाइन पाम स्टार्ट हो चुके हैं जो लोग इंटरस्टीड है ज़रूर एप्लाई करें लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप विजेट कर सकते हैं हमारी ओफिशल वेबसाइट समझायका.in पे तो चली बढ़ते हैं अब हम निउस के तरफ दोस्तों D.I.D.O. Chief S. Christophe ने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया U.C.A.B. गातक प्रोजेक्ट को Modify Carvery Dry Engine and Steel Technology के साथ पास्टेक प्रोसेस के साथ विक्षित किया जा रहा है तो यह चीज़ थोड़ी सी जिध्यान रखेगा किसके साथ किया जा रहा है Dry Engine, Carvery Dry Engine and Steel Technology के साथ यह चीज़ आपको पूछी जा सकती एक्जाम में ठीक है तो विक्षित किया जा रहा है यह चीज़े हैं तो यह चीज़े हैं तो याद रखेगा इन में से काफी सारी चीज़े हैं यह 18,000 करोड है और जो मैंने उपर चीज़े आपको बताई तो यह न्यूज आपको जो है आपको पूछादा सकता है तो उमीद करता हूँ आप नेक्ट वीडियो का वेट करेंगी अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीज़ेगा इस वीडियो को ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिल सके बाकी ज़रूर एपलाई करे हैं गोर्मेट जॉब्स के लिए ज झाल